हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं college admission के बारे में। जी हाँ स्टूडेंट्स, क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है। स्टूडेंट्स के रेगुलर कमेंट आ रहे थे कि सर college admission के ऊपर वीडियो बनाइए, तो फाइनली हम वीडियो लेकर के आ चुके हैं। आज इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिए, ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। सबसे पहले मैं आप सभी को यहाँ पर बताना चाहूँगा कि college में जो एडमिशन की पूरी प्रोसेस है वो एक अगस्त से स्टार्ट होने वाली है। सबसे पहले आप सभी स्टूडेंट्स के लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। मेरिट लिस्ट जारी होने के बाद आपको फीस सबमिट करनी होगी, college में एडमिशन आपका हो जाएगा। अब बात आती है कि रजिस्ट्रेशन कब से होंगे। स्टूडेंट्स, साइड में आपको स्क्रीन पर नोटिस दिख रहा होगा जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया गया है, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से आप इस नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, सो वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। टोटल पीडीएफ जो है ये 40 से 60 पेज का पीडीएफ है, बहुत लंबा पीडीएफ है, आप इसको रीड कर सकते हैं। पूरे इंस्ट्रक्शन इसमें दिए गए हैं, सभी इंस्ट्रक्शन को आप रीड कर सकते हैं। अब बात आती है college में एडमिशन लेने के लिए रजिस्ट्रेशन कब से होंगे। सो स्टूडेंट्स देखिए, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि 1 अगस्त से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। 1 अगस्त से 12 अगस्त के बीच में आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। 1 अगस्त से 12 अगस्त तक रजिस्ट्रेशन होंगे। सो बच्चों, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किसी भी गवर्नमेंट college से आप करा सकते हैं और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता आपको पड़ेगी जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे, इसके ऊपर मैं एक वीडियो अपलोड कर दूंगा, डिटेल वीडियो अपलोड कर दूंगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन गवर्नमेंट college से आपको कराना होगा। कुछ बच्चों का ऑनलाइन हो जाता है लेकिन कुछ स्टूडेंट्स का ऑनलाइन नहीं होता है, तो आपको गवर्नमेंट college में जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद मेरिट लिस्ट आपकी जारी की जाएगी 20 अगस्त को। अब देखिए स्टूडेंट्स, कुछ बच्चे गलती करते हैं कि रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं और वो सोचते हैं कि डायरेक्ट 20 अगस्त को college अलॉट कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होता है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब आपका हो जाता है उसके बाद ही आपको college अलॉट किया जाता है। पिछले साल कुछ बच्चों ने गलती की थी कि रजिस्ट्रेशन कराया था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराया था और उन बच्चों के कमेंट आ रहे थे, व्हाट्सअप पर मैसेजेस आ रहे थे कि college अलॉट नहीं हुआ है। तो आपको ऐसी गलती नहीं करना है, रजिस्ट्रेशन के बाद वेरिफिकेशन कराना कंपलसरी है, उसके बाद ही college अलॉट किया जाएगा। अब मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगी 20 अगस्त को, college अलॉट आपको कर दिया जाएगा। अगर आप कट ऑफ क्लियर करते हैं, अगर आपके परसेंटेज अच्छे हैं तो यहाँ पे आपको college अलॉट कर दिया जाएगा। और अगर आप उस college में एडमिशन लेना चाहते हैं सो 20 अगस्त से 25 अगस्त के बीच में आपको फीस सबमिट करनी होगी। साइबर कैफे पर जाकर आप फीस सबमिट कर देंगे सो आपका एडमिशन कंफर्म यहाँ पे हो जाएगा। इस तरीके से फर्स्ट राउंड आपका होने वाला है। एक से 25 अगस्त तक आपका पूरा ही राउंड चलेगा। इसके बाद सेकेंड राउंड होगा। सेकेंड राउंड कंप्लीट होने के बाद आपका सीएलसी फर्स्ट राउंड होगा। इस बार टोटल तीन राउंड होने वाले हैं। पिछले साल सात से आठ राउंड हुए थे, इसलिए जिन बच्चों के कम परसेंटेज थे उनको भी गवर्नमेंट college में एडमिशन मिल गया था। लेकिन इस बार आपको अच्छे से चॉइस फिलिंग करनी है, अच्छे से मतलब पूरी प्रोसेस को बिल्कुल सही सही करना है, बिल्कुल भी गलती नहीं करना है, ना तो रजिस्ट्रेशन में, ना तो चॉइस फिलिंग में, ना तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, ताकि आप भी गवर्नमेंट college में एडमिशन ले सकें। और जिन बच्चों को प्राइवेट college में एडमिशन चाहिए वो भी यहाँ पे ई प्रवेश पर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। I hope students ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और मैंने आप सभी को यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी है फर्स्ट राउंड के बारे में। इसी तरीके से सेम प्रोसेस सेकेंड राउंड में होगी और सीएलसी राउंड में भी इसी तरीके से प्रोसेस चलने वाली है। और कोई भी अगर आपको डाउट है सो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। वन Study Gear हमारे इंस्टाग्राम आईडी है, आप इंस्टा पर मैसेज कर सकते हैं।